Hello everyone, welcome to Savi's kitchen. आज मैं लेकर आई हूँ गर्मियों की बहुत ही ख़ास recipe जो हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और हमें गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा ठंडक देती है। बेल का जूस बनाएंगे आज हम घर पर ही। बेल का जूस हमें लू से बचाता है, हमारे डाइजेशन सिस्टम को ठीक रखता है। बेल का जूस पीने से हमारी बॉडी में energy आ जाती है और खून की कमी को भी दूर करता है। बेल के जूस से हमें vitamin B one, calcium, potassium, magnesium मिलता है। यह हमारी हड्डियों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। बेल का शरबत बनाने के लिए हमें यहाँ पर इस तरह का बेल फल लेना है और अब हमें इसको फ़र्श पर इस तरह से चटका लेना है या फिर आप इस तरह से भी चटका सकते हो। अब हमें यहाँ पर इसको अलग कर लेना है सभी पीसेस को। यह बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, हम इसको यहाँ पर चाकू की मदद से कट नहीं कर सकते हैं, तो इसी तरह से हमें इसको चटका लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सभी पीसेस को अलग कर लिया है। अब हमें यहाँ पर एक चम्मच लेनी है और उसकी मदद से हमें इसके अंदर का सारा पल्प निकाल करके एक बाउल में रख लेना है। तो ये देखिए अंदर से हम सारा पल्प धीरे धीरे करके अच्छे से खुरच करके बाहर निकाल लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा मीठा फल होता है अंदर से और इसका शरबत जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है पीने में और बेल के शरबत के तो फ़ायदे बहुत ही ज़्यादा हैं। तो ये देखिए इसी तरह से हमें यहाँ पर सभी को खुरच करके पल्प को बाहर निकाल लेंगे हम इस तरह से। तो मैंने यहाँ पर सभी पल्प को निकाल लिया है। अब हमें यहाँ पर निकाल, पल्प को निकालने के बाद इसके अंदर कुछ बीज होते हैं। ये देखिए इस तरह के बीज होते हैं। इस बीज को हमें इस तरह से बाहर निकाल लेना है। इससे हमारा जो शरबत है वो कड़वा बन सकता है, तो इसके बीज थोड़े कड़वे होते हैं। इस तरह से हमें सभी बीज को बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए इसमें बहुत छोटे छोटे बीज होते हैं इस तरह के। तो इसी तरह से हमें यहाँ पर सभी बीजों को बाहर निकाल लेना है। बीज निकालने के बाद अब हमें यहाँ पर डालना है पानी। पानी यहाँ पर अभी मैं डाल रही हूँ एक गिलास। एक गिलास पानी डालने के बाद इसको हमें अच्छे से इस तरह से मैश कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आप बड़ा चम्मच ले लीजिए और उसकी मदद से इस तरह से मैश कर लीजिए। अब हमें यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लेना है, उसमें हम इसको डाल देंगे। इसमें अच्छे से मैश नहीं हो रहा है तो मैं यहाँ पर एक बड़ा बर्तन ले लूँगी और इसमें हमें यहाँ पर डाल लेना है।
डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड करना है पानी। पानी हम यहाँ पर डालेंगे। दो गिलास के करीब मैंने यहाँ पर पानी लिया है। पानी को डालने के बाद इसको हमें अच्छे से मैश कर लेना है ताकि इसका जो भी पल्प है वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए और हमारा जो juice है वो अच्छे से बन जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से मैश कर लेना है। हमें इसी तरह से इसको मैश करना है। मिक्सी के जार में डालकर हमें इसको नहीं पीसना है। उससे क्या होता है, मिक्सी जार में पीसने से कभी कभार हमारे थोड़े बहुत बीज एक दो रह जाते हैं तो उससे हमारा juice कड़वा बन जाता है, वो मिक्सी में सारे बीज पिस जाते हैं। तो इसी तरह से हमें यहाँ पर इसको मैश करना है। कभी कभार क्या होता है कि हमारा जो बेल है उसका पल्प बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड निकल आए तो आप उसको 10 से 15 मिनट के लिए भिगो करके रख दीजिए पानी में, उससे हमारा जो उसका पल्प है बेल का बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से अब हमें इसको अच्छे से मैश करने के बाद एक बड़ा बर्तन ले लेना है और एक छलनी ले लेनी है। छलनी हमें यहाँ पर मोटे जाली वाली लेनी है क्योंकि जो हमारा बेल का पल्प है वो बहुत ही ज़्यादा मोटा होता है। तो इस तरह से हमें इसको डाल करके छान लेना है। बेल का जूस गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देता है, बहुत ही ठंडक देता है। अगर गर्मियों में कभी किसी को लू लग जाए तो उसे एक गिलास बेल का शरबत पिला दीजिए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा और उसको बहुत ही ठंडक देगा। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसका पल्प निकाल करके छान लेना है और ये जो ऊपर बचा हुआ है इसको हमें एक बर्तन में इकट्ठा करके अभी रख लेना है। इसको हमें फेंकना नहीं है क्योंकि अभी इसमें थोड़ा बहुत रह जाता है, तो हम इसमें थोड़ा पानी डाल के बाद में इसको भी अच्छे से मैश करके इसी तरह से हम यहाँ पर छान लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी को छान लिया है और जो हमारा मोटा पल्प बचा था उसको मैंने एक बर्तन में डाल करके रख लिया था। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे हम यहाँ पर आधा गिलास के करीब और इसको फिर से अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद दोबारा से हम इसको अच्छे से छान लेंगे। ये देखिए इस तरह से डाल करके इसको अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए मैंने सभी को अच्छे से छान करके तैयार कर लिया है और हमारा juice भी अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर डालेंगे इसको ठंडा करने के लिए खूब सारी आइस। यहाँ पर आप जितनी ज़्यादा आइस डालेंगे उतना ही ज़्यादा हमारा शरबत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर मैंने खूब सारी आइस क्यूब डाल दी है। आइस क्यूब डालने के बाद अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हम इसे थोड़ा सा मीठा करेंगे। तो यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ी सी शुगर। मैं यहाँ पर पिसी हुई शुगर डाल रही हूँ। आप साबुत चीनी भी डाल सकते हो, जैसी भी आपको पसंद हो आप उसी तरह से यहाँ पर डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच शुगर डाली है।
मैंने पीसी हुई इसलिए डाली है तो ताकि हमारी जो शुगर है वो अच्छे से जल्दी से घुल जाए। तो लीजिए हमारा शरबत बिल्कुल बन करके तैयार हो चुका है। तो चलिए सर्व करते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर बाद में थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हो अपने टेस्ट के अनुसार, अगर आपको अच्छा लगता है तो। तो मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ। और अब हम यहाँ पर लेंगे आइस क्यूब और डाल देंगे हमारा शरबत, ठंडा ठंडा शरबत। तो लीजिए हमारा बेल का जूस बन करके तैयार हो गया है। आप इस शरबत को साथ साथ पी सकते हैं या फिर आप दो तीन दिन के लिए फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हो। तो लीजिए हमारा बिल्कुल थिक और बहुत ही स्वादिष्ट शरबत बन करके तैयार हो चुका है। एक बेल के फल से हमने यहाँ पर 10 से 15 गिलास जूस बना करके तैयार कर लिया है। Vitamin, कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम से भरपूर हमारा बेल का शरबत बन करके तैयार है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें, share करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।